हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ माता के भोग के लिए सूजी का halwa aur chana. फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। तो आप इनको माता के भोग के लिए ज़रूर बना के खाएं। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। घी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। और अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है, सूजी इसमें डाल देंगे। और अब हम सूजी को चलाते हुए जब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। हमें इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये सूजी नीचे से जल जाएगी। जब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो आप समझ जाएं कि सूजी अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो उसी तरह से हम इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। और ये सूजी अच्छे से रोस्ट हो गई है, आप देख सकती हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। बिल्कुल हमें इस तरह से इसको रोस्ट करना है। और अब हम क्या करेंगे, जिस कटोरी से हमने सूजी ली थी उसी कटोरी से हम इसमें तीन कटोरी पानी डालेंगे। तो इसको मिला देते हैं। दूसरी कटोरी, इसी तरह से हम तीसरी कटोरी पानी डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मेजरमेंट का आपका पूरा ध्यान रखना है कि जिस कटोरी या गिलास से आप सूजी ले रहे हैं उसका तीन गुना पानी डालें तो आपका halwa बहुत ही अच्छा बनेगा। और ये मैंने यहाँ पर एक कप चीनी ली है, चीनी इसमें डाल देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रहे, एक कप सूजी, एक कप चीनी और तीन कप तीन कटोरी पानी, उसी हिसाब से आपको डालना है। और ये मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, तो ये इसमें डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और अब हम हलवे को जब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से थिक ना हो जाए, जब तक हम इसको पका लेंगे। और तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं अच्छे से थिक हो गया है। तो अब हमने इलायची का पाउडर ले लिया है, तो इसमें ये डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिला देते हैं। ये halwa हमारा बन गया है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। वाह जी वाह, आप देख सकते हैं एक एक दाना ही कितना खिला खिला बना है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो आप भी इसको ज़रूर माता के भोग में बनाएं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से काले चने ले लिए हैं, जिनको मैंने रात भर भिगो दिया था। आप चाहें तो पाँच छः घंटे भी इनको पानी में भिगो सकती हैं। और ये अच्छे से फूल गए। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके कुकर रखेंगे और इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। मैं माता के भोग के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं घी में बना रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकती हैं। मैं इनको डायरेक्ट कुकर में बना रही हूँ। आप चाहें तो पहले बॉइल्ड कर लें, उसके बाद इनको फ्राई करें, बट इस तरह से बहुत जल्दी बन जाते हैं, इसलिए मैं इनको पहले ही बना रही हूँ। तो घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देते हैं और जीरे को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और ये मैंने यहाँ पर एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है, जिसको हम मैंने ग्रेट कर लिया है।
एक हरी मिर्च को बारीक चॉप कर लिया है, ये इसमें डाल देते हैं और इनको अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेते हैं। और ये इनका कलर चेंज हो गया है तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देंगे और इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच नमक और इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इससे ज़्यादा मसाले हम इसमें यूज नहीं करेंगे। और इनको अच्छे से मिक्स करते हुए आप देख सकती हैं ये थोड़े से जल रहे हैं, तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और इनको हम दो मिनट के लिए अच्छे से मसालों को फ्राई कर लेते हैं। और दो मिनट के बाद मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और अब हमने जो चनों को भिगो के रखा था वो इसमें डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से मसाले में कोट कर देते हैं। और दो मिनट के लिए हम मसालों के साथ इनको फ्राई कर लेंगे। और ये मैंने इनको दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। और अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ आधा कप पानी डालेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी बॉइल्ड हो जाते हैं। और आधा कप पानी डालने के बाद अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इसका हम लिड लगा देते हैं और इसको हम तीन सीटी आने तक इसको पका लेते हैं। और तीन सीटी आ गई हैं और इसका प्रेशर भी ठंडा हो गया है, तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो अब हम चनों को चेक करें पके हैं कि नहीं। तो आप देख सकती हैं चने पक गए हैं, बस बट इसमें थोड़ा सा पानी दिख रहा है और ये चने सॉफ्ट हो गए हैं। अगर आपके चने नहीं पके हैं तो आप इसमें एक दो सीटी और लगा सकती हैं। और अब हम क्या करेंगे, जो इसमें पानी दिख रहा है तो अब हम गैस का फ्लेम ऑन करके इसको हाई कर देंगे और जो हमें पानी दिख रहा है उसको हम जला लेंगे। इस तरह से हम खुले में पकाएंगे, सिर्फ दो मिनट लगेंगे इस पानी को सूखने में और ये पानी पूरा जल जाएगा। आप देख सकती हैं दो दो मिनट ही लगे हैं और पानी सारा जल गया है। तो ये मैंने यहाँ पर आधी चम्मच नींबू का रस ले लिया है, ये इसमें डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और ये हमारे चने बनके तैयार हो गए हैं। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। वाह जी वाह, आप देख सकते हैं कितने ही यमी लग रहे हैं देखने में। आपने देखा इसको बनाना कितना ईजी है। इस तरह से आप बनाएंगी तो आपके चने बहुत ही जल्दी बन जाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।